हेलो एवरीवन, मैं aakanksha singh आप सबका फिर से स्वागत करती हूँ हमारे pegasus के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग फिर से जुड़े हैं, डिस्कस करेंगे current affairs जो, जो भी आज यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर से इम्पोर्टेंट जितने भी current affairs हैं सारे डिस्कस करते हैं। आपको पता है current affairs exams of point of view से कितने इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, करंट अफेयर डेफिनेटली आपसे पूछा जाता है। तो current affairs स्टार्ट करना डेली डेली अगर आप है ना current affairs से अपडेटेड रहते हो तो एक साथ पूरा इतना लंबा मोटा सिलेबस नहीं पढ़ना पड़ेगा आपको। और अपनी जो क्लास है उसमें अपन डेली टू डेली जो पिछले जो न्यूज़ रहे हैं उसको भी रिवाइज करते रहते हैं। तो आप कंटिन्यू अगर जुड़ते हो तो फ़ायदा है, चीज़ें लर्न करनी पड़ रहेगी आपको, उसमें एफर्ट्स नहीं डालने पड़ेंगे। आप डेली डेली जुड़ते रहो, अपने आप आपको चीज़ें लर्न होती रहेगी। मैं चीज़ें ऐसे लेकर आती हूँ, ठीक है। स्टार्ट करते हैं हम लोग, पहले कुछ एमसीक्यूज देखेंगे और then अपन डिटेल एनालिसिस करेंगे आज के न्यूज़। पहला एमसीक्यू है आपके पास, which company, कौन सी कंपनी ने will setup 3270 megawatt का एक प्रोजेक्ट सेटअप किया है, ठीक है। एक प्रोजेक्ट सेटअप किया है, कैसा? 3270 मेगावाट का एक प्रोजेक्ट सेटअप किया है। और ये जो प्रोजेक्ट है वो कैसा है? क्लीन एनर्जी, ठीक है। कैसा है? Clean energy. Clean energy में क्या चीज़ें आती है अगर बात करूं तो इसके अंदर आ जाएगा आपका सोलर, सोलर एनर्जी आ जाएगा। और अगर हम लोग बात करें तो इसमें क्या आ जाएगा? थर्मल, हाइड्रो, ओके। तो ये जो एनर्जी होता है, हाइड्रो एनर्जी होता है, विंड एनर्जी होता है, थर्मल एनर्जी होता है, ठीक है। और बात करते हैं हम लोग विंड एनर्जी। तो इन एनर्जीज को अपन क्या कहते हैं? Clean energy. क्यों? क्योंकि अगर ये जो एनर्जी है इनको प्रोड्यूस करने में, इनको बनाने में किसी भी तरीके की क्या, या इसको अगर अपन यूज़ करते हैं तो ये पोल्यूशन क्रिएट नहीं करते। ये एक तरीके से क्लीन एनर्जी है, किसी भी तरीके के पोल्यूशन क्रिएट नहीं करते, इसलिए हमारे लिए फ़ायदेमंद है। तो कौन सी कंपनी ने, ठीक है, कौन सी कंपनी ने 3270 मेगावाट का क्लीन एनर्जी का प्रोजेक्ट किसके साथ? Floating solar in Karnataka, Karnataka में लगाने वाला है। ये कौन सी कंपनी है? आपके पास ऑप्शन है Renew Power, THDC India Limited, JSW Energy या एनटीपीसी लिमिटेड। आप अगर मेरे साथ जुड़ते हैं, डेली कंटिन्यू करते हैं तो आपको इसका आंसर अपने आप, आप अगर आज वीडियो देख रहे होते तो आपको पता होता, क्योंकि हम चीज़ें बहुत ही ज़्यादा डिटेल में और पॉइंट टू पॉइंट जो इंपॉर्टेंट रहता है उसको टू द पॉइंट अपन डिस्कस करते हैं, ज़्यादा माथा फोड़ी नहीं लगे, आपको सीधा आंसर याद रहे किस पे टिक करना है, ठीक है। क्या आंसर बनता है? THDC India limited, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। अगला आपके पास कुछ रिसेंट एमओयू, जैसे ये कर्नाटक के साथ ये था, अब ऐसे ही कुछ रिसेंट एमओयूज जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं वही कह रही हूँ, डेली कंटिन्यू रहो। जैसे ये हमारे पिछले न्यूज़ है, वो आज का न्यूज़ था, ये अपना पिछला न्यूज़ है, तो पिछला न्यूज़ ऐसे एक बार फटाफट में अगर देखोगे, यही चीज़ अगर कंटिन्यू 4-5 दिन आपके चेहरे के आगे से जा रही है, आपको याद हो जाएगा।
कोई एफर्ट नहीं डालना, मैं डाल रही हूँ एफर्ट, आप बस अच्छे से कान खोल के, आंखें खोल के बस सुनते रहो, आपको याद रहेगा। ओके, स्टार्ट करते हैं हम लोग। THDC India ink pact to develop renewable energy project in Karnataka. पढ़ लिया हमने, क्या है? टीएचडीसी जो इंडिया है इसने इंक पैक्ट किया है डेवलप क्या करने के लिए? रीन्यूएबल एनर्जी कहाँ पे? कर्नाटक के अंदर। अभी जो हमने एमसीक्यू टिक किया यही था, टीएचडीसी ने कर्नाटक में क्या रीन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी का प्लांट लगाने वाला है। कितने का? तीन हज़ार दो सौ, तीन हज़ार दो सौ सत्तर मेगा वॉट का ये प्रोजेक्ट है। ओके, नेक्स्ट है आपके पास आईबीएम जो है, आईबीएम एक कंप्यूटिंग है, इंस्टीट्यूट है, ऑर्गेनाइजेशन है, कंप्यूटर्स बनाती है। फर्स्ट जनरेशन एआई के वो पहले तो स्टार्टिंग में बेसिक कंप्यूटर्स बनाती थी, स्टार्ट ही इसने कंप्यूटर बनाने से ही किया है और अभी भी कंप्यूटर के क्षेत्र में काम कर रही है। अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर वर्क कर रही है, जो इसके कंप्यूटर्स आ रहे हैं अब जो वो कैसे आ रहे हैं? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे है। तो इसने क्या किया है, आईबीएम ने आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो मिनिस्ट्री है उसके साथ में इन्होंने क्या किया है, टाई अप किया है। ठीक है, तीन पैक्ट साइन किए, समझो ये तीन एमओयू साइन किया है। कौन कौन से क्षेत्र में? पहला क्या है, सेमीकंडक्टर में, दूसरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई में, और तीसरी बात करूँ तो क्यू कंप्यूटिंग के अंदर इन्होंने ये एमओयू साइन किया है। किसने? आईबीएम ने। किसके साथ? आईटी मिनिस्ट्री के साथ। याद रहेगा। आगे चलते हैं। देखो सन मोबिलिटी क्या है, सन मोबिलिटी, इसने एमओयू किसके साथ साइन किया है? ब्लू व्हील्स के साथ। ठीक है, सन मोबिलिटी ने किसके साथ साइन किया है? ब्लू व्हील्स के साथ। क्या डिप्लॉय करना है इसको? सोलह हजार इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स। याद रहेगा, सन मोबिलिटी और ब्लू व्हील्स इन दोनों ने मिलके एमओयू साइन किया है। किस लिए साइन किया है? ये सोलह हजार इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स डिप्लॉय करेंगे, यानी कि समझो लेकर आएंगे मार्केट के अंदर। याद रहेगा। अब ये सोलह हजार के अंदर जो पंद्रह हजार है वो कैसा रहेगा? टू व्हीलर्स रहेंगे, और एक हजार जो है वो क्या रहेगा? थ्री व्हीलर रहेगा। ठीक है, आगे चलते हैं अगला। India Global Forum sign with World Government Summit to develop an emerging economy programme. ठीक है, क्या है? इंडिया ग्लोबल फोरम है, उसने साइन किया है किसके साथ? वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट के साथ। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट के साथ किसने किया है? इंडिया ग्लोबल फोरम ने साइन किया है। किस चीज के लिए साइन किया है? एमर्जिंग इकोनॉमी प्रोग्राम, यानी कि जो इकोनॉमी, जो एमर्जिंग इकोनॉमीज है उनको बढ़ावा देने के लिए। ठीक है, किसने साइन किया है? इंडिया ग्लोबल फोरम ने साइन किया है। किसके साथ? वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट्स के साथ। ठीक है, आगे चलते हैं। डीएमआरसी यानी दिल्ली मेट्रो की बात हो रही है, इसने क्या किया है? इसने बीईएल के साथ एमओयू साइन किया है। किस लिए? ताकि जो ट्रेन है, जितनी भी ट्रेन है उसके अंदर कम्युनिकेशन बेस्ड जो चीज़ें हैं, इंटर डेटा कंप्लीट हो सके। Develop communication based train control, जो भी ट्रेन को कंट्रोल करना है, यानी कि देखो एक ट्रेन इधर से आ रही है डीएमआरसी, ठीक है, दिल्ली मेट्रो चल रही है, तो आपस में ट्रेन कम्युनिकेशन के थ्रू एक दूसरे को कंट्रोल कर सके, मीन्स उन्हें पता चला जाए कि क्या कैसे रह रहा है। बेसिक आपको क्या याद रखना है कि डीएमआरसी ने बीईएल के साथ कम्युनिकेशन कंट्रोल सिस्टम के लिए एमओयू साइन किया है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है आपके पास, the thirty third conference of the World Organization for Animal Health क्या है? World Organization for Animal Health, यानी एनिमल के हेल्थ को सुधारने के लिए, उस पर फोकस करने के लिए, उस पर ध्यान देने के लिए, मैं ध्यान एकत्रित करने के लिए जो Regional Commission for Asia and Pacific will begin in which city, तो ये कौन से शहर में रहेगा? ठीक है, जो थर्टी थर्ड कॉन्फ्रेंस है किसका? World Organization for Animal Health, ये कौन से शहर में रहेगा? कौन से शहर, कौन सा शहर करेगा आपका? न्यू दिल्ली। ठीक है, न्यू दिल्ली में रहेगा। इसके अंदर हम लोग बात करें तो बहुत सारे कंट्रीज मेंबर जो है, मेंबर कंट्रीज वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे और साथ ही साथ जो डेलीगेट्स होंगे वो इसके अंदर आएंगे, लीडर्स आएंगे। आगे नेक्स्ट है आपके पास जकोटा। ठीक है, Jacota, a digital credit transformation platform has collaborated with which of the following to launch first of its kind MSME economic activity. ठीक है, summary MSME economic activity index, इसकी बात करूँ तो इसका क्या मतलब है? अगर मैं जोकोटा की बात करूँ तो ठीक है, ये टोटल इसका मतलब क्या है वो समझ लो। जो एमएसएमईज है उनका जीएसटी के अंदर कितना लेन देन हो रहा है, कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, कितने पैसे आ रहे हैं जा रहे हैं, ठीक है, तो इसका पूरा का पूरा ध्यान रखने के लिए जकोटा जो है ये ये जो न्यूज़ है ये साइन अप हुई है। ठीक है, ये लॉन्च हुआ है, फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है। किसके साथ मिलके किया है जकोटा ने? नाबार्ड के साथ, आरबीआई के साथ, पीएफआरडीए के साथ या सिडबी के साथ? आंसर क्या बनेगा आपका? सिडबी के साथ। ठीक है, किसके साथ किया गया है? सिडबी के साथ। आगे आप देखो जो अपना सिडबी है, about Small Industries Development Bank यानी कि सिडबी, सिडबी की बात करूं तो 2 अप्रैल 1990 को इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई थी? 2 अप्रैल 1990। आगे बात करते हैं इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ है? लखनऊ, उत्तर प्रदेश के अंदर। चेयरमैन कौन है? शिवा एस रमन। शिवा एस रमन क्या है आपके चेयरमैन है और एमडी है किसके? सिडबी के। कब हुआ था? नाइनटीन 90 में 1990 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। आगे चलते कुछ ऐसे फैसिलिटीज़ जो बैंक्स लेकर आई है, इस साल लेकर आई है, तो ध्यान से देखना, कंटिन्यू जुड़े रहोगे ना तो ये चीज़ें तुम्हें अब तक याद हो जाती। तो वैसे ही इसमें डेली डेली जो भी अपडेटेड रहते हैं हम इसमें ऐड करते जाते हैं ताकि एग्ज़ाम तक आपको बहुत ज़्यादा है ना ध्यान दे के नहीं पढ़ना पड़े। काफ़ी चीज़ें तो आप बस हाँ ठीक है ये तो पता है, ये तो पता है, ऐसे रह जाएगा कंटिन्यू अगर आप जुड़ते हो तो। H S B C India launches e bank guarantee service for M S M E। क्या किया है एच एस बी सी ने? E bank guarantee service launch किया है। किसके लिए लॉन्च किया है? एम एस एम ईज के लिए, ठीक है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, ठीक है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, इसके लिए एच एस बी सी ने क्या किया है? E bank guarantee service start किया है। A U small finance bank की बात करूं, क्वेश्चन आएगा A U small finance bank ने क्या लॉन्च किया है हाल में ही, तो क्या बताओगे? प्लैनेट फर्स्ट, ठीक है, प्लैनेट फर्स्ट जो है A U small finance bank का इनिशिएटिव है। पूरा नाम क्या है? Planet first A U green fixed deposit. या फिर आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट हाल में ही किस बैंक ने स्टार्ट किया है, ठीक है, हाल में ही किस बैंक ने स्टार्ट किया, आपका आंसर क्या बनेगा? एयू फाइनेंस ने। ओके, आगे चलते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा ने क्या किया है? बीओबी लाइट। अब आपको लगेगा कि बीओबी लिखा हुआ आएगा यूं ही टिक कर दोगे, नहीं, क्वेश्चन आया था, मीन्स क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, क्वेश्चन आता है ऐसे, L I T E saving account जो है यानी कि लाइट सेविंग अकाउंट कौन से बैंक ने स्टार्ट किया है। अगर आप फिलहाल में कोई टेस्ट सीरीज दे रहे हैं तो उसके अंदर ये क्वेश्चन ऐसे आते होंगे आपके, तो कभी भी आगे जो बैंक का नाम होता है वो एग्जाम में नहीं देता है, डायरेक्ट लाइफ सेविंग अकाउंट किस बैंक का इनिशिएटिव है ये पूछ लेगा, या आपसे पूछ लेगा बीओबी का क्या इनिशिएटिव है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं go saving account. Go saving account किसका है? आरबीएल बैंक का। एचडीएफसी बैंक जो है इसका क्या है? एक्सप्रेसवे। एक्सप्रेसवे किसका है? एचडीएफसी बैंक का। Digital platform for swift loan, easily आपको लोन मिल जाएगा, लंबी लंबी लाइनों में खड़े होने की जरूरत नहीं है, सारा कुछ ऑनलाइन हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट है आपके पास मूडी ने क्या किया है, जो मूडी इन्वेस्टर्स है उसने प्रिडिक्शन किया है इंडिया की जीडीपी ग्रोथ, आपको बताना है कितना किया है। अगर मैं बात करूं तो जो ये जीडीपी ग्रोथ है इस बार जो मोदी ने किया है वो कितना किया है? 6.7%, ठीक है, कितना किया है? 6.7% इंडिया की जीडीपी रहेगी 2023 के लिए, ठीक है, 6.7% रहेगी। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, what is the name of the world's first ठीक है, वर्ल्ड फर्स्ट रोबोट सीईओ, ये जो पहला रोबोट सीईओ है, रोबोट सीईओ का मतलब क्या हो जाएगा कि पहला ह्यूमनॉइड है। आपने काफ़ी सारी मूवीज़ देखी होगी, काफ़ी सारे बचपन में एक शो आता था करिश्मा का करिश्मा, अगर मे भी आपने देखा हो तो उसमें वो ह्यूमनॉइड होता है। और अगर आपने चिट्टी चिट्टी रोबोट को तो सभी जानते हैं, रोबोट टू वाला, तो ऐसे जो ह्यूमनॉइड होता है, ठीक है, तो पहला ऐसा रोबोट जिसको क्या बनाया गया है, सीईओ बनाया गया है। मेरे क्वेश्चन दिमाग में आया था क्या उसको सैलरी देंगे, सीईओ बनाया तो सैलरी तो मिलनी चाहिए, पर पता नहीं। ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है इसको आ, इसका नाम क्या है, ठीक है, ये जो ह्यूमनॉइड है इनका इसका नाम क्या है, तो इसका नाम क्या है, माइका। ठीक है, माइका नाम है किसका, फर्स्ट ह्यूमनॉइड रोबोट जिसको सीईओ बनाया गया है। आप मुझे आंसर बताओगे कि किस कंपनी का बनाया गया है, ठीक है, कौन सी कंपनी का इनको बनाया गया है, ये आपका होमवर्क है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ओके, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। अगला है आपके पास who has been bestowed the prestigious champion of change award. कौन सा अवार्ड है, champion of change award by the Interactive Forum on India Economy for her exemplary work in entrepreneurship, innovation and social development. ठीक है, बेसिकली अगर हम बात करें तो जो चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड है ये किन्हें दिया गया है, ठीक है, who has been bestowed यानी किनको ये प्रेस्टीजियस, किनको ये बहुत बड़ा सा एक अवार्ड है चैंपियन ऑफ चेंज, ये किनको मिला है, इतना आपको याद रखना है। किनको मिला है, दीपक शेनॉय को, नील वेंदुपति को या सोमदत्ता सिंह को। आंसर क्या बनेगा आपको, सोमदत्ता सिंह। किनको मिला है, सोमदत्ता सिंह को। आ, कौन सा अवार्ड मिला है, चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड, याद रहेगा चैंपियन ऑफ चेंज किनको मिला है, सोमदत्ता सिंह को। ओके, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। कुछ रिसेंट आपके पास अवार्ड्स है, ये जो अवार्ड्स है पूछे जाएंगे, एक बार नज़र डालो, डेली नज़र डालोगे कुछ कुछ, क्योंकि इसमें डेली टू डेली नए ऐड होते जाते हैं, जो ज़्यादा बार रिपीट हो गया उसको हम हटाते हैं, नए ऐड करते जाते हैं, तो आप अपडेटेड रहेंगे। आगे देखते हैं, सबसे पहले नाइनटीन्थ कलाकार पुरस्कार, कौन सा पुरस्कार, कलाकार पुरस्कार जो अवार्ड है किनको दिया गया है, तो ये दिया गया है एप्लिनोरिस डिसूजा को। ठीक है, एप्लिनोरिस डिसूजा को मिला है नाइनटीन्थ कलाकार पुरस्कार अवार्ड। आगे चलते हैं ग्लोबल रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड, कौन सा अवार्ड है, ग्लोबल रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 2023, ये किन्हें दिया गया है, ठीक है, ये किसे मिला है, केरला स्टेट को मिला है। क्या नाम है देख लो वापस, ग्लोबल रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड।
केरला टूरिज्म बियॉन्ड इमेजिनेशन है, मैं सही बता रही हूँ, वो जगह सीरियसली हेवन है। केरला डेफिनेटली अगर कभी मौका मिले तो केरला, बनारस ऐसी जगह जाकर घूम के आना बहुत अच्छी जगह है। फिर है next business line businessless business lines change maker of the year 2023 award. क्या है? Business line change maker of the year award जो है 2023 के लिए किसको मिला है? आरबीआई को। ठीक है, जो हमारा सेंट्रल बैंक है यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को क्या मिला है? Business line change maker of the year award 2023 के लिए। आगे बात करें iconic change maker of the year किसको मिला है, जिसने बहुत ही ज़्यादा आइकॉनिक काम किया है, चेंज मेकर यानी कि एक बहुत बड़ा चेंज लाने की तरफ भी काम किया है, किसने किया है? अमूल ने किया है। ओके, कौन सी कंपनी ने किया है? अमूल ने किया है। महात्मा अवार्ड किसे दिया गया है? महात्मा अवार्ड किसे दिया गया है? Digital transformation solution company UST को। महात्मा अवार्ड जरूरी नहीं है आपके पास डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन सॉल्यूशन कंपनी भी लिखा है, सिर्फ आपके ऑप्शन में यूएसटी हो सकता है, आपको आंसर टिक करना है यूएसटी। ठीक है, महात्मा अवार्ड किसे दिया गया है तो याद रखोगे किसको मिला है, यूएसटी को मिला है। ओके, आगे चलते हैं। Recently the international cricket council ने किया क्या है, सस्पेंड कर दिया है कौन सी कंट्री की मेंबरशिप को विथ इमीडिएट इफेक्ट, कौन सी कंट्री के मेंबरशिप को आईसीसी ने क्या कर दिया है, निरस्त कर दिया है, खारिज कर दिया, बस खत्म कर दिया है। कौन सी कंट्री की मेंबरशिप को बेसिकली बात करें तो ये ऐसा समझो गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट हो गया था, यानी सरकार पॉलिटिक्स घुस गई थी क्रिकेट के अंदर, ऐसी कंट्री है अम, जिसकी वजह से पूरी की पूरी टीम यानी स्टार्टिंग टॉप से जितने भी बोर्ड ऑफ मेंबर्स हैं टॉप टू लेके बॉटम तक सबको क्या किया गया है, हटा दिया गया है। इंट्रीम यानी कुछ टाइम के लिए लोगों को लेकर आए गए हैं, उनकी सीट्स पे नई कमेटी मेंबर बिठाई गई है जो कि अब रिसेंट नेक्स्ट फैसले लेंगे। अगर बात करूं अंडर 19 जो क्रिकेट है 2024, ये कौन लॉन्च करने वाला है आपका? श्रीलंका। और साथ ही साथ इस क्वेश्चन का आंसर भी आपका क्या रहेगा, श्रीलंका रहेगा। इस क्वेश्चन का आंसर कौन सी टीम को, कौन सी टीम के पूरे मेंबर को हटा दिया गया है, ठीक है, सस्पेंड कर दिया गया है, तो आ, क्या बात आ, क्या आंसर आएगा आपका, श्रीलंका को। हाँ, नेक्स्ट है आपके पास Hayley Matthew has won the ICC women's player, ठीक है, वुमेन्स प्लेयर अवार्ड मिला है, month women's player of the month award कौन से मंथ के लिए, अक्टूबर मंथ के लिए किन को दिया गया है, हेले मैथ्यू को। ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है कि फ्रॉम which cricket team, ये कौन सी टीम से बिलोंग करती है, ये जो महिला है ये कौन सी टीम से बिलोंग करती है, इंग्लैंड की है, न्यूजीलैंड की, ऑस्ट्रेलिया की है या वेस्ट इंडीज़ की है। तो कौन सी टीम की है ये आपकी, वेस्ट इंडीज़ की। ठीक है, हैले मैथ्यू कहाँ से बिलोंग करते हैं? वेस्ट इंडीज से, ठीक है। और साथ ही साथ player of the month award October में मेल यानी कि मैन के लिए किनको दिया गया है? तो मैन के लिए किनको दिया गया है? वो एक न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं, ठीक है। कहाँ के प्लेयर हैं? न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं। नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगला है आपके पास वर्ल्ड साइंस डे, ठीक है। World science day for peace and development is celebrated annually, हर साल मनाया जाता है। कौन सी तारीख को मनाया जाता है? आंसर क्या करोगे आप लोग? 10 नवंबर, ठीक है। कब मनाया जाता है? 10 नवंबर को मनाया जाता है। अगला है आपके पास national education day is celebrated on November 11। कब? 11 नवंबर को क्या मनाया जाता है? National education day. Okay, every year to mark the birth anniversary of Maulana Abul Kalam Azad. Okay, क्या है? 11 नवंबर को अपन एजुकेशन डे मनाते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बर्थ एनिवर्सरी यानी उनके बर्थडे को सेलिब्रेट करने के लिए। India first education minister Maulana Abul Kalam जो आज़ाद है, ये क्या थे? पहले आपके शिक्षा मंत्री थे। What is the theme of the national education day? National education day 2023 का थीम क्या था पूछा जा रहा है। क्या थीम था इस बार? एम्ब्रेसिंग इनोवेशन, ठीक है, यानी इनोवेशन, नए नए आइडियाज़ को बढ़ावा देना इस बार का थीम था। कुछ अगर आपके अंदर नए आइडियाज़ हैं तो आपको प्रोत्साहन मिलेगा। ओके, आगे चलते हैं हम लोग। वर्ल्ड काइंडनेस डे, ठीक है, दयालु, हम बहुत दयालु हैं, दयालुता दिखाने का दिन कब मनाया जाता है, कौन से दिन मनाते हैं? तो 13 नवंबर को। कब मनाते हैं? 13 नवंबर को। ओके, वर्ल्ड निमोनिया डे कब मनाते हैं अपन? वर्ल्ड निमोनिया डे आपका है, तो वर्ल्ड निमोनिया डे कब मनाओगे? 12 नवंबर को क्या मनाते हैं? World pneumonia day. आगे चलते हैं आपके पास Padmanabha Acharya passed away recently. ये क्या है? ये नागालैंड के, ठीक है, नागालैंड के से बिलोंग करते हैं। तो ये किस फील्ड में थे? तो ये है आपके कौन से फील्ड के हैं? ये पॉलिटिशियन है, पॉलिटिक्स से बिलोंग करते हैं। ओके, ये था हमारा आज का कुछ एमसीक्यू फॉर्म में। Then अपन डिटेल एनालिसिस करते हैं जो भी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। ओके, स्टार्ट करते हैं। पहला है आपके पास Uttarakhand to become the first state to adopt the uniform civil code. ठीक है, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर आने वाला पहला स्टेट कौन सा बन गया है? उत्तराखंड बन गया है। ओके, कौन सा स्टेट बन गया है? उत्तराखंड। यूनिफॉर्म सिविल कोड की यानी कि अगर मैं यूसीसी की बात करूं तो ये क्या होता है, इसके अंदर आप किसी भी धर्म के हो, ठीक है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैनिज्म, बुद्धिज्म, आप किसी भी धर्म को फॉलो करते हो, आपके लिए समान रूल्स होंगे। जैसे कि अगर बात करें तो हिंदू में 3 तलाक से नहीं होता, तलाक नहीं होता, पर मुस्लिमों में वो तीन तलाक रूल फॉलो होता है। तो ऐसा नहीं है। अब क्या होगा, सबके लिए, सभी के लिए क्या होगा, रूल्स सेम होंगे। चाहे आप किसी भी जगह से बिलोंग करते हैं, किसी भी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, सबके लिए रूल सेम होंगे, वही है। Uttarakhand is set to become the first state, पहला राज्य बनने वाला है in the country to implement the uniform civil code. Uniform civil code को लागू करने वाला पहला स्टेट कौन बनेगा? उत्तराखंड बन जाएगा। ठीक है, ये आपकी न्यूज़ है। अगर मैं बात करूँ UCC is a proposal to formulate and implement personal laws that will apply uniformly to all citizens regardless of their religion, gender और सेक्सुअल ओरिएंटेशन। क्या बात करते हैं हम लोग कि वो किसी भी चीज़ से बिलोंग कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी जेंडर के हो, किसी भी रिलीजन के हो, किसी भी सेक्सुअल ओरिएंटेशन के हो, कैसा भी, क्या होगा, सबके लिए सेम रूल होगा, सबके लिए सेम नियम रहेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To strengthen the social fabric, promote gender equality and help fight economic, social and religion inequalities. किसके लिए किया जा रहा है ये? फैब्रिक प्रमोट जेंडर इक्वालिटी, यानी कि मेल और फीमेल, महिलाओं के लिए भी सेम रूल्स रहेंगे जो मेल के लिए। जैसे कुछ टाइम पहले तक अगर आप रूल जानते होगे तो उसमें क्या था कि जो आपके फादर यानी कि जो हेरिडिटी जो प्रॉपर्टी होती है उसके अंदर महिलाओं को हक नहीं होता, मेल्स को होता है। फिर उसमें अमेंडमेंट हुआ, फिर बराबर का हक मिलने लगा। तो वैसे ही बराबर के हक के लिए जेंडर इक्वालिटी। ओके, नेक्स्ट क्या है? Help fight economic, social and religious inequality. ऐसे कोई भी बैरियर है, चाहे वो रिलीजियस बेसिस पे हो, धर्म के आधार पे बात कर रहे हैं, जाति के आधार पे बात कर रहे हैं, लिंग के आधार पे, कैसा भी किसी भी तरीके का भेदभाव हटाने के लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी समान कोड रहेगा, उसका ये स्टार्ट हुआ है। ठीक है, सामाजिक ताने बाने और मजबूत कारण लैंगिक समानता को बढ़ावा देने और आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक असमानताओं से लड़ने को मदद करेगा। ठीक है, अगर बात करें the code come under article 44 of the constitution, जो संविधान का अनुच्छेद 44 है उसके अंतर्गत ये नियम आता है। ठीक है, याद रहेगा। आगे चलते हैं हम लोग। बेसिकली क्या याद रखना है आपको, उत्तराखंड क्या बन गया है, पहला स्टेट बन गया है यूसीसी इम्प्लीमेंट करने वाला। उत्तराखंड के बारे में जानते हैं, वो कैपिटल क्या है, देहरादून। विंटर्स में देहरादून रहता है और गैरसैंण कब रहता है, समर्स के अंदर। चीफ मिनिस्टर कौन है, पुष्कर कुमार धामी। गवर्नर कौन है, गुरमीत सिंह। ओके, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग।
अगला, बहुत सारे दीपक दिख रहे हैं, बहुत सारे दिए जल रहे हैं। क्या है? Ayodhya sets Guinness record by lighting 22 lakh दिया। कितने? 22 लैक्स दिए उसने जलाए हैं इस बार, यानी कि 2023 में। Uttar Pradesh has set to new Guinness world record by lighting over 22 lakh दिया, यानी 22 लैक्स दिए। कहाँ जलाए हैं? अयोध्या में श्री रामचंद्र को welcome करने के लिए। हमारे भगवान आएंगे, श्री राम आएंगे। चलो, Ayodhya began Deepotsav festival with the formulation of the Yogi Adityanath government. 2017 में जब योगी आदित्यनाथ जी की गवर्नमेंट बनी है, उसके बाद से ही दीपोत्सव जो फेस्टिवल है वहाँ स्टार्ट हो गया था। ये अगर आपको याद हो, हर एक इंसान ने अपने अपने दिए में कंट्रीब्यूशन किया था। उस समय चल रहा था कि आपके भी, आप जो चाहो आपका दिया वहाँ अयोध्या में चलेगा। ओके, पहली बार 2017 की बात करें तो इक्यावन हज़ार दिए जले थे। चार पॉइंट दस लाख, फोर पॉइंट टेन लैक्स दो हज़ार उन्नीस में नाइन लैक्स जलाए गए थे, इक्कीस में सत्रह लाख जलाए गए थे 2022 के अंदर। आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश, लखनऊ कैपिटल है, योगी आदित्यनाथ यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और आनंदीबेन पटेल क्या है? गवर्नर है कहाँ की? उत्तर प्रदेश की। अगला न्यूज़ है आपके पास, Japan gets a new island. Japan को एक नया आइलैंड मिल गया है। हो रही okay. After an under sea volcano eruption हुआ क्या? देखो इधर वॉल्केनो है, यहाँ पे समुद्र है, वॉल्केनो इरप्शन हुआ, अचानक से मिट्टी वगैरह जो भी चीज़ें हैं बाहर आ गई और यहाँ पे एक आइलैंड बन के रेडी हो गया। अब यहाँ पे एक ज़मीनी स्थल आ गया। ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं नेचुरल नेचर में क्या हो जाता है, कब हो जाता है, you can't even imagine what is going on. Okay, the world's newest island has been formed off the coast of the Japanese island of क्या है, Iwo Jima in the Pacific Ocean. जो पैसिफिक ओशन में है यूजिमा, वो इरप्ट हुआ है following an under sea volcanic eruption around 1200 kilometre south of Tokyo. Tokyo के साउथ में लगभग 1200 किलोमीटर तक ये इरप्शन का समझो, अ, फैला हुआ रहा। उसकी वजह से एक नया आइलैंड मिल गया। इस नए आइलैंड का फिलहाल नाम तो नहीं रखा गया है, पर नाम रख दिया जाएगा तब वो भी पढ़ लेंगे। अभी आइलैंड मिला है वो पढ़ लेते हैं, ठीक है। जापान की बात करूँ, टोक्यो क्या है? कैपिटल है, येन करेंसी है और प्राइम मिनिस्टर कौन है? फूमियो कशिदा, ठीक है। फूमियो कशिदा वहाँ की कौन है? प्राइम मिनिस्टर है। ओके, आगे बात करते हैं आईएमएफ, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात कर रहे हैं। Executive board approve 50% quota increase, 50% quota increase करने का मिल गया है order. The executive board has approved a proposal to make 50% increase in the quota allocated to member in proportion of their current quotas. में जो अपने करंट कोटास है उनके कोटास को कितना 50% बढ़ाने का किसने दे दिया है? आईएमएफ ने प्रपोजल दे दिया है, ठीक है। Presently India has a quota of special drawing right, ठीक है, एक स्पेशल ड्राइंग राइट का इंडिया के पास कोटा है ऑफ कितना, तेरह हजार एक सौ चौदह पॉइंट चार million. This means India share a share of two point seven five percent. India के पास कितना टोटल शेयर है, दो दशमलव सात पाँच प्रतिशत का शेयर है। The proposal will be effective only after the consideration and voting by the board of governors, यानी कि अगर गवर्नर्स जो वहाँ बैठे हैं वो क्या अप्रूवल दे देते हैं, then ये लॉ पास हो जाएगी, then ये चीज़ पास हो जाएगी जो फिफ्टी परसेंट इंक्रीज करने की बात है। आईएमएफ की बात करूँ तो 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। वॉशिंगटन डीसी क्या है, हेडक्वार्टर है। हेडक्वार्टर क्या है इसका, Washington DC. Kristalina Georgieva, okay, क्या नाम है, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। ये कौन है, मैनेजिंग डायरेक्टर है, एमडी है, ठीक है। पहली एमडी कौन है, ठीक है, first deputy MD, first women deputy MD, ऐसे देख लो कौन है, गीता गोपीनाथ। चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है, पेरी ओलिवर। और मेंबर कंट्रीज टोटल कितनी है, 190 मेंबर कंट्रीज है। आगे बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट एक अपॉइंटमेंट से रिलेटेड आपके पास न्यूज है, क्या है, David Cameron appointed as UK foreign secretary. UK के फॉरेन सेक्रेटरी कौन अपॉइंट हुए हैं, डेविड कैमरॉन, ठीक है। Former UK prime minister David Cameron was appointed foreign secretary. पहले ये क्या थे, प्राइम मिनिस्टर थे, अब इन्हें फॉरेन सेक्रेटरी अपॉइंट किया गया है। A sweeping reshuffle of current prime minister Rishi Sunak cabinet में, ऋषि सुनाक के कैबिनेट में सफल करके बेसिकली आपका न्यूज़ क्या है कि डेविड कैमरॉन को क्या बनाया गया है, फॉरेन सेक्रेटरी बनाया गया है। कहाँ के बने हैं, यूपी के, यूनाइटेड किंगडम के। यूनाइटेड किंगडम की बात करूँ, लंदन क्या है, कैपिटल है। प्राइम मिनिस्टर कौन है, ऋषि सुनाक है। स्टीलिंग पाउंड की बात करूँ तो वहाँ की करेंसी है। ओके, नेक्स्ट है आपके पास Canada won its first BJK cup. जो बीजेके कप है यानी कि बिली जीन किंग कप जो है कनाडा ने जीत लिया है पहली बार। Leylah Fernandez and Marina Stakusic won their single match as Canada beat Italy by दो शून्य की बढ़त के साथ। कनाडा ने किसको हराया है, ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। कनाडा ने किसको हराया है, इटली को हराया है। दो शून्य से बढ़त के साथ कनाडा ने इटली को हराया है और बिली जीन किंग कप जो है वो अपने नाम कर लिया है। किसने, लियाला फर्नांडिस ने और मरीना स्टाकोइश ने। ओके, आगे चलते हैं हम लोग। अगला न्यूज़ है आपके पास, then again एक आपके स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज़ है। क्या है, वीरेंद्र सहवाग हमारे इंडियन प्लेयर, ठीक है, डियाना एड्यूलिस और अरविंद डी सिल्वा, ठीक है, Aravinda de Silva enters in ICC hall of fame. ICC hall of fame क्या होता है, बेसिकली वो लोग जो क्रिकेट की दुनिया में उन्होंने बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स को दे रखा है, उनका, उनकी अचीवमेंट बहुत ज़्यादा है स्पोर्ट्स के अंदर, तो उनको हॉल ऑफ फेम में डालते हैं।
ओके, तो former Indian legendary opener opener batsman थे कौन? Virender Sehwag. Former Indian women test skipper Diana Edulji and Sri Lankan iconic star क्या नाम है? Aravinda de Silva are the latest inductees to be added to the ICC cricket hall of fame. ICC cricket hall of fame में ये तीनों की एंट्री हुई है, सबसे लेटेस्ट नए ऐड हुए हैं। किसके अंदर? ICC cricket hall of fame में कौन कौन ऐड हुए हैं? Virender Sehwag, Diana Edulji and Aravind de Silva. Okay, एक और स्पोर्ट्स से रिलेटेड ही न्यूज़ है आपके पास। इंडिया ने टोटल क्या है, एशियन आर्चरी चैंपियनशिप जो बैंकॉक में था उसके अंदर टोटल इंडिया ने कितने मेडल जीते हैं? सात मेडल जीत लिए। किसके अंदर? आर्चरी के अंदर, यानी कि तीरंदाजी के अंदर इंडिया ने टोटल सेवन मेडल्स जीत लिए हैं। India ended up campaigning at the Asian archery championship. Asian archery जो चैंपियनशिप रह रही थी कहाँ पे? बैंकॉक में, यानी कि थाईलैंड के अंदर, विद सेवन मेडल। टोटल कितने मेडल्स जीते, कितने पदक लेकर आया है भारत? तो कितने लाए हैं? सात पदक लेकर आए हैं। कॉम्प्रोमाइजिंग तीन तो गोल्ड मेडल लेकर आए हैं, एक सिल्वर मेडल और तीन ब्रॉन्ज। तीन तीन छः और एक सात, टोटल कितने लेकर आया है इंडिया? सात पदक लेकर आया है। ओके, आगे चलते हैं हम लोग। अगला है आपके पास डेज। डेज से इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा न्यूज़ होता है, ठीक है। डेज के ऊपर बहुत बार क्वेश्चंस पूछते हैं, डेफिनेटली पूछे जाते हैं, इतने इंपॉर्टेंट होते हैं। और ऊपर से तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे है आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वर्ल्ड डायबिटीज़ डे कब मनाते हैं अपन? चौदह नवंबर को, ठीक है। फोर्टीन ऑफ नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज़ डे मनाया जाता है। इस बार 2023 का वर्ल्ड डायबिटीज़ डे का थीम क्या है? तो एक्सेस टू डायबिटीज़ केयर, ठीक है, डायबिटिक केयर, ठीक है, एक्सेस टू डायबिटिक केयर इस बार क्या है, 2023 का थीम है। एग्जामिनर आपसे डे पूछ सकता है, क्या मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट डे पूछ सकता है, साथ ही साथ थीम भी इंपॉर्टेंट रहती है, तो थीम स्किप मत कर देना कि ठीक है डे याद कर लिया, डेट याद कर लिया, काफ़ी है। थीम स्किप मत करना, थीम पूछता है। अगला है आपके पास नवंबर 16 is national press day in India. 16 नवंबर को क्या नेशनल प्रेस डे मनाया जाता है। Press Council in India 1960. It is celebrated in honor to formulation of the Press Council of India 1966. 1966 के अंदर प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, उसी को याद करने के लिए इस दिन क्या मनाया जाता है? नेशनल प्रेस डे, ठीक है। The day is also use to celebrate the freedom of press. किसके लिए? प्रेस की फ्रीडम के लिए। प्रेस कितना इंपॉर्टेंट है सोचो, अगर है ना जो अपने पॉलिटिक्स है, चीज़ें वो लोग वो कवर कर ले अपने हिसाब से, तो हमें गलत जो चीज़ें गलत हो रही है वो न्यूज़ तो हम तक पहुँचेगी ही नहीं। हमें सिर्फ और सिर्फ क्या उनके आ, अच्छे काम दिखाए जाएंगे और जो अच्छे नहीं होंगे वो भी अच्छा बना बना के दिखाया जाएगा। समझ में आ रहा है? इसलिए प्रेस की फ्रीडम, मीडिया की फ्रीडम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर, और इंडिया लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है। ओके, नवंबर सत्रह सत्रह नवंबर को नेशनल एप्ली, ठीक है, एपिलेप्सी डे अवेयरनेस डे मनाया जाता है। ठीक है, नवंबर सत्रह को क्या मनाते हैं? एपिलेप्सी अवेयरनेस डे मनाते हैं। Epilepsy is thought to be a chronic brain disorder. क्या है? एक ब्रेन डिसऑर्डर टाइप का डिजीज है, marked by recurrent seizure fits और फिट्स, ठीक है, इसके नाम से जानते हैं। The primary goal is to raise public awareness of epilepsy disease, its symptoms and its preventions. उसके क्या सिम्टम्स है, क्या प्रिवेंशंस है, इसके बारे में जानने के लिए, लोगों को बताने के लिए ये डे मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सत्रह नवंबर को। ओके, कब मनाते हैं ये डे अपन? सत्रह नवंबर को। तो theme for international epilepsy day in 2023 क्या है? स्टिग्मा। इस बार का थीम क्या है? स्टिग्मा। किसका? इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे का। ओके, तो ये था हमारा आज का सेशन। बहुत सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमने कवर किए, कुछ एमसीक्यूज के फॉर्म में देखे, देन हमने डिटेल एनालिसिस किया। हर एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चुन चुन के लेकर आती हूँ मैं। अच्छे से जुड़ो, अच्छे से पढ़ाई करो। साथ ही साथ pegasus S S career academy आपके लिए SSC के सबसे अच्छे बेस्ट बैच लेकर आया है, जिसके अंदर सारे एक्सपर्ट गाइड मेंटर्स मिल जाएंगे आपको हर एक रेलेवेंट सब्जेक्ट से। उसके अंदर जो आपकी कोर्स आप एनरोल करोगे उसके अंदर जितने भी एग्जाम SSC करवाती है, CGL, CPO, CHSL, MTS, steno, GD, Delhi police, उन सब के मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन मिल जाएगा। कोई प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन पे ही आपको question paper, mock test available हो जाएंगे। करना क्या है, लाइव क्लास अगर आपको ज्वाइन करना है गूगल प्ले पे जाओ या आप ऐप स्टोर, दोनों पे ही pegasus career academy का ऐप अवेलेबल है, आप डाउनलोड कर सकते हैं, कोर्स के लिए एनरोल कर सकते हैं। ओके, तो होप आपको सेशन अच्छा लगा हो, पसंद आया तो लाइक कर देना। मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्लास में।